कर दो कि अज़िए हैं आज से मैं आप लोगों के लिए ग्यारा हज्यार प्रस कोस्टन का टेस्ट सरीज मार्क्समैन का प्रोवाइट करोंगी जो आपके हर एक्जाम के पॉइंट आप यूशे बेनिफीशल होंगे चाहिए वो बिहार स्टेट बिपी एससी हो बिहार पीसी हो इसेक्टरा तो चलिए आज का टेस्ट स्रीज लगाते हैं आप मुझे फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं लिंक आपक अप्संट इसक्डर नर्मदा घाटी में नेक्ट उस अस्थल का नाम बताईए जहांसे प्राचींतम अस्थाई जीवन के प्रमान मिले हैं नेक्षट अप्संट इसक्रेक्डर मेहरगड़ में मेहरगड़ कहाblyn तो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में इस्थित हैं नेक्स्ट है कि खाद्यानों की क्रिसी सरो प्रथम प्रारंब होई थी नौ पाशान काल में यहाँ पर से जो यह मार्क्समन का टेस्ट सिरीज है उस सबसे पहले हिस्ट्री के पार्टिकुलर टॉपिक वाइच को यहाँ पर कवर किया हुआ है तो यहाँ पर आपका सिंधु गाटे सब बिता पासान काल आर्यों से संबंधित आपसे कोस्टन पूछे गए हैं वैदिक काल से नेक्स्ट स्रीज टेस्ट स्रीज में हम लोग पढ़ेंगे बहुत धर्म जैन धर्मित्यारी के बारे में नेक्स्ट भारतिय उप महादूइप में क्रिसी के प्राचीनतम साक्षे प्राप्त हुए हैं यह उत्तर परदेश की संत कबीर जीले में इस्थित है लहुरा देव अगर लहुरा देव आपसन में नहीं रहे तो उस कंडिशन में मेहर गड़ हो जाएगा नेक्स्ट है कि निम्द लिखित में से किस कोच्याल को लिथिक युग भी कहा जाता है तामर पाशान युग को नेक्स्ट निम्द में से किस एक पुरास्थल से पासान संस्कृति से लेकर हड़पा सब्यता तक के संस्कृतिक अवशेस प्राप्त हुए हैं मेहरगड से नेक्स्ट है कि नवदा टोली का उत्खनन किसने किया था ऑप्सन C, H.D. सांकलियाने नेक्स्ट नवदा टोली किस राच में अव इस्थित है मद्ध परदेश में नेक्स्ट है कि ब्रिहत पाशान समारकों की पहचान की गई है आप्सन बी इम्रितक को दफराने के रूप में नेक्स्ट है कि राख का टीला निन लिखित किस नौफ पाशाने कस्थल से संबंधित है आप्सन बी संगन कल्लू से ठीक है ना संगन कल्लू कहा है तो उत्तर प्रदेश के इलाहा बाद जिले में बेलन नदी घाटी में इस्थित है संगन कल्लू नेक्स्ट उत्खनित प्रमानों के अनुशार पसु पालन का प्रारंब हुआ था आप्सन डी मद्ध पाशान काल में नेक्स्ट मद्द पाशानिक प्रसंग में पसुपालन के प्रमान जहां मिले हैं वह अस्थान है option C आदमगड यह मद्द प्रदेश का आदमगड तथा राजस्थान के बौगौर से मिले हैं यह प्रमान नेक्स्ट है कि निन्द लिकित में इसके किस अस्थल से हड़ी के उपकरन प्राप्त हुए है देखे हड़ी का जब करत हैं यहाँ पर थोड़ा सा question में confusion है चुकि इसका correct answer C और D यह दोनों हो जाएगा लेकिन इसका correct answer C हो जाएगा महदहा जो उत्तर प्रदेश के परताप गड़ जिले मिस्ती थे चुकि महदहा से ज़्यादा एमाउंट में हड़ी के उपकरन मिले हैं जबकि सराई नहर राय से अल्प मात्रा में मिले हैं निक्स्ट है कि गौरिक मृद्भान पात्रियानी ओशी पी का नामा करन हुआ था ओप्सन A हस्तिनापुर में तामर पाशान काल में महरास्ट के लोग मृत्तकों को घर के फर्स के नीचे किस तरह रख कर दफनाते थे ओप्सन A उत्तर से दक्षिन की और उत्तर सर रहता था जबकि दक्षिन उनके पैरों को रखा जाता था नेक्स्ट है कि निमनलिकित में से किस अस्थान पर मानों के साथ कुट्टे को दफनाए जाने का साक्ष मिला है Option A, बुर्ज होम में, बुर्ज होम कस्मीर का एक्षित्र है यहाँ पर साथ आप देख सकते हैं कि शैंधव सभिता एवं संस्कृति से question A, राइच किये गए हैं तो question number 18 ते है कि हड़ाग पानिमन लिकित में से किस सभिता से संबंधित है Option B, सिंदू घाटी शभिता से Next, सिंदू शभिता संबंधित है Option B, आद्ध एती हाशिक यूग से देखे, आद्ध एती हाशिक काल उस काल को कहती हैं जिसमें उत्खनन के दौरान लेखन कला तो मौझूद था, स्क्रिप्ट तो मौझूद था वो ऐसी राइटिंग में लिखें गए या फिर ऐसी लीपी में लिखें गए कि उसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है Next है कि सिंदू घाटी की शभिता गैर आरे थी क्योंकि Option E, वह नगरिये सभिता थी जबकि आर्यों की जो सभिता थी वो एक ग्रामीन सभिता थी Next है कि सिंदू घाटी की शभिता को आर्यों से पुर्विकी रखे जाने का महत्वे पुर्ण कारक है मृदभांड सिंदू घाटी की शभिता वैदिक शभिता से भिन थी क्योंकि निक्स्ट की हडपा संस्कृती की जानकारी का प्रमुक स्रोत है Option जी पुरत तात्विक खुदाई निक्स्ट भारत में चांदी की उपलप्तिता के प्राचींतम साक्ष मिलते हैं Option A हडपा संस्कृती से निक्स्ट हडपा में मिट्टी के बरतनों पर शामाने तक किस रंग का उप्योग हुआ था Option A लाल रंग का Next मुर्ती पूजा कारंभ कब से माना जाता है Option A पुर्व आरे से मुर्ती पूजा कारंभ माना जाता है सैंधो शब्विता में मुर्ती पूजा प्रचलित थी Next एकिनिम देलिकित पस्वों में से Option A जो हो जाएगा 27 का वो हो जाएगा Option A गाय का निरूपन नहीं किया गया था Next है कि एक जुते हुए खेत की खोच की गई थी Option B काली बंगा में ये राजस्थान के हनुमान गड़ जिले में सिच्वेटेड है काली बंगा Next है कि शैंदो शबिता का महान अस्नानागार कहां से प्राप्द हुआ है Option A मोहन जोद्रो से Next सिंधू गाटि सबिता का कौन सा अस्थान अब पाकिस्तान में है Option B हडपा पाकिस्तान में है काली बंगा राजस्थान में लोथल गुजरात में तथा आलम गिरपूर उत्तर प्रदेश में Next है कि जंगपूर जहां हडपा की शमकालिन सबिता थी वह है Option C सौरास्ट्रो में Next सिंधू सबिता का कौन सा स्थान भारत में इस्थित है Option C लोथल जो गुजरात में है जब की हडपा महंज़र दोनों पाकिस्तान में है Next है कि वह हडपी नगर जिसका प्रतिन धित्व लोथल का पुरतात्व अस्थल करता है किस नदी पर इस्थित था Option C भोगवा नदी पर हडपा सबिताल अस्थल लोथल इस्थित है Option A गुजरात में Next सिंदू गाटी सबिता का पतन नगर यानि बंदरगाह था लोथल Next है कि भारत का सबसे बड़ा हडपन पुरास्थल है Option D राखी गड़ी Next सिंदू गाटी के लोग विश्वास करते थे Option D मात्री सक्ती में सिंदू गाटी के लोग मात्री सक्ती में विश्वास करते थे देखे उसकी लीपी जो है वो अभी तक पढ़ ही नहीं गई है सिंदू गाटी की इसी कारण से उन लोगों के धार्मिक विश्वास के बारे में कुस निस्चत तोर पर नहीं कहा जा सकता इसलिए मात्री सक्ती हो भी शक्ती है नहीं भी से विवाद के कुस्टन में रखा गया है नेक्स्ट एकि सिंदू गाटी के लोग पूजा करते थे ओप्सन ए इस करेक्ट पसूपती नाथ की नेक्स्ट एकि मोहन जोड़ो वो महडपा के प्रतात्विक खुदाई के प्रभारी थे ओप्सन भी सर जौन मार्सल नेक्स्ट सिंदू सभिता की विक्षित अवस्था में निम्द लिखित में सिकिस अस्थल से घरों में कुओं के अवशेश मिले है ओप्सन दी मोहन जोड़ो यहाँ पर according to book का गया मोहन जोड़ो बट ये गलत है चुकि जैनरायन पांडे के according शिंदू सभिता के अधिकांस नगरों के लगभग प्रते घर में कुएं और अस्थनानागार मिलें इसलिए कुछ पिक्स नहीं का जा सकता कि सिर्फ मोहन जोड़ो में ही थे लगभग घर यहाँ पर बताया गया according to जैनरायन पांडे नेक्स्ट है कि सरुपर्थम मानाव ने निम्द धातू का उप्योग किया था तामबा हराप्पा काली नस्थलों में अभी तक किस धातू की प्राप्ती नहीं हुई है ओप्शन नमबर डी इच करेक्ट लोहा नेक्स्ट निम्द में से कौन सा अस्थल घगर और उसकी सहयक नदियों की घाटी में इस्थित है उप्शन डी बनावली नेक्स्ट धौनाव वीरा किस राज में इस्थित है वह है गुजराथ नेक्स्ट ठवपन संसरसी के शंदर में शैल क्रत स्थापत्य के प्रमान कहां से मिले हैं Option B. धौला विरा से Next, एक उननत जल प्रवंधन में वस्था का शाक्षि प्राप्त हुआ है Option B. धौला विरा से नेक्स्ट हड़पन अस्थल सनौली किस अभी हाल में उत्खन्दनों से प्राप्ट हुए हैं मानो शवाधान नेक्स्ट वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंब सबसे पहले किया था Option D भारत में नेक्स्ट निम्न अस्थानों में से किस एक अस्थान फर शिन्दू काठी शवःता से संबन्दित विख्यात वॐ ज्रिशव मुद्रा पराप्ट हुई थी औप्सन D, मोहन जोदलो से नेक्स्ट निम्न लिखीत में से किस पसू कांकन हडपा संस्कृति की मुहरों पर नहीं मिलता है औप्सन C, घोڑा का नेक्स्ट किस पसू के उशे शिन्दू का टिशबिता में प्राप्त नहीं हुए है أوप्सन A, सेर के नेक्स्ट मृरिन मट्टिका पट्टिका पर उतकिरिण सिंग युक्ष देवता की कृती प्राप्त हुई है काली बंगा से निम्न लिकित में से कौन सी सब्विता नील नदी के तर्ट पर पनभी मिस्र की सब्विता नेक्स्ट लेखन कला की उचित प्रनाली विक्षित करने वाली सर प्रथम प्राचिन सब्विता थी शुमेरिया यह पर से वैदिक काल से कोसे ने राइच किये गए हैं तो आरे सब्द इंगित करता है स्रेस्ट वन्स वो नेक्स्ट क्लाश्री की संस्कृति में आरे सब्द का अर्थ है ओप्सन डी एक उत्तम वेक्ती नेक्स्ट सबसे पुराना वेद कौन सा है रिग वेद नेक्स्ट त्रई नाम है तो त्रई जो है वो तीन वेदों का नाम है और इसमें रिग वेद ये जिर वेद था साम वेदाते हैं और इसमें खीनित डी णिद नेक्स्ट अकिनिन लगी चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशी करन का वर्णन है ओपसंशण सी अ धर वेद में नेक्स्ट डी वेद में रिच्चाएं हैं यहां पर option correct put नहीं किया गया, setup नहीं किया गया option का सही तरीका से, तो रिक वेद में कुल 1028 सुक्त है, option 1028 तो है बट रिचा से connect कर दिया गया है, 1028 सुक्त है बट according to घटना चक्र यहां पर हो जाएगा 10,500 बामन रिचाएं नेक्स्ट है कि रिग वेद का कौन सा मंडल, पुल्ण सा सोम देव कुष्ण मर्पित है, नौमा मंडल यग संबंधी विदी विधानों का पता चलता है, यजुर वेद से, निम्दरिकित में से किसका संकलन रिग वेद पराधारित है, साम वेद का नेक्स्ट भारत के किस अस्तल की खुदाई से लोधातू के परचलन के प्राचीन्दम प्रमान मिले हैं अत्रंजी खेडा से उपनिशद पुस्तके हैं दर्सन पर नेक्स्ट एकिनिंद लिकित में से किस एक वैदिक शाहित में मुक्ष की चर्चा मिलती है उपनिशद नेक्स्ट अध्यात्म ज्ञान के विषये में नचीकेता और यम का शम्वाद किस उपनिशद में प्राप्त होता है उप्शन सी कठो उपनिशद में नेक्स्ट उपनिशद काल के राचा औश्व पति सासक थे Option B, के कई के Next, आरंबिक वैदिक शाहित में शर्वादिक वरिनित नदी है सिंधू वैदिक नदी अश्किनी की पहचान निम्नांकित नदियों में से किस एक के साथ की जाती है Option C, चे नाव के साथ Next, आरंबिक वैदिक नदी की नदियों का उलेक अफगानिस्तान के साथ आर्यों की संबंद का सूचक है Quba तथा कर्मो Next, वैदिक नदी कुभा का स्थान कहा निरधारित होना चाहिए अफगानिस्तान में Next, है कि निम्न लिकित में से कौन सी वह ब्रह्मा वाहनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी लोपा मुद्रा रिगवैदिक काल में निस्क सब्द का प्रयोग एक आभुशन के लिए होता था श्वरना भूशन नेक्स्ट एक निम्न लिखित अभी लेखों में से कौन सा इरान से भारत में आज़ियों क्याने की सूचना देता है बोगाच कोई नेक्स्ट किस गरंद में पुरुष मेद का उलेख हुआ है उप्सन सी सत्पत द्राम्हन में नेक्स्ट उत्तर वैदिक काल में निम्न लिखित में से किन को आज़ संस्क्रती का धूर समझा जाता था उप्सन सी कुरुत था पंचाल को विखोच उत्तर वैदिक काल में नगरी करन की प्रक्रिया आरंब हो चुकी थी गुरू पांचाल इस समय के प्रमुख नगर बन गए थे चलिए नेक्स्ट है कि गोत्र सब्द का प्रियोग सरो प्रथम हुआ था रिगवेद में नेक्स्ट पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता था प्रकृति पूजा और यग रिगवेद काल में जनता निम्न में से मुख्यता किसमें विश्वास करती थी और संडी बली वं कर्म कांड में प्रसिद दस राजाओं का युद सिद दस राक युद भी कहा गया किस नदी के तट पर लड़ा गया परुशनी यानि रावी नदी के तट पर निम्ण में से किस नदी को रिग वेद में मातेत्मा देवित्म और नदित्मा शंबुधित किया गया है सरश्रती नदी को नेक्स्ट है कि उस चंजाती का नाम बतलाईए जो रिग वेदिक आरेयों के पंचिजन से संबंधित नहीं है कीकट प्राचीन काल में आरेयों के जिवो कारजन का मुख्य स्रोत था ओप्सन एक क्रिशी तथा पशुपादन करना जीग वेद में लिखी थी यव सब्द किस क्रिशी उतपादन हेतु प्रयुक्त किया गया है जव नेक्स्ट वैदिक युग में प्रच्रित लोक प्रिये सासन प्रनाली थी ओप्सन डी वन्स परम परागत राच्त अंत्र वैदिक युगीन सभा मंत्री परिश्ट थी किस वेद में सभा और शमीती की प्रजा पतीद की दो पुतरियां कहा जाता है अथर्व वेद को नेक्स्ट है कि आयूर वेदर था जीवन का विज्ञान का उलेक सर्व परतम मिलता है अथर्व वेद में नेक्स्ट है कि सरवादिक रिगवैदिक शुक्त समर्पित है ओप्सन बी इंद्र को इंद्र को कुल धाय सुक्त समर्पित है रिग वेद में सरवादिक संक्या में मंत्र संबंधित हैं अगनी को चुकि इंद्र आप्सन में नहीं है तो अगनी देव को 200 सुक्त नेक्स्ट है कि निम्द लिकित में से किसे रिग वेद में युद्ध देवता समझा जाता है इंद्र को नेक्स्ट निम्द्रिकित में से पुर्ववैदिक आर्यों का सरवादिक लोग पर ये देवता कौन था इंद्र नेक्स्ट गायतरी मंद्र किस पुस्तक में मिलता है रिगवेद में नेक्स्ट गायतरी मंद्र की रचना किस ने की थी विश्वा मित्र मुनी ने नेक्स्ट पुरानों की संख्या कितनी है अठरा स्रिमत भागवद गीता मौलिक रूप से किस भासा में लिखी गई है संस्क्रिट में लास कोस्टन है कि किस कालमा चूट के अवधारना इस पस्थ रूप से उदित होई थी अब संडी धर्म सास्तर के समय में तो फ्रेंट्स आई होप आपको आज का मेरा वीडियो यूजफुल लगा हो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब लाइक और जाता सजाता फैमिल्यान फ्रेंट्स के साथ सेयर करें